नमस्कार बच्चों, मैं डिम्पल सैनी फिर से लेकर आई हूँ आपके लिए हिंदी की ऑनलाइन क्लास। तो आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है इस, आपकी इस कक्षा में। तो अभी हमारी जो यात्रा है वो Rajasthan Board की तरफ है। तो Rajasthan Board में देखिए हम लोग सामान्य हिंदी जो कक्षा बारह की है उसमें हम लोग पढ़ रहे हैं रघुवीर सहाय जी के बारे में। और रघुवीर सहाय जी के जो द्वारा जो आपके सिलेबस में जो चैप्टर आया है वो है कैमरे में बंद अपाहिज, ठीक है। तो कैमरे में बंद अपाहिज जो लिखा गया है रघुवीर सहाय जी, और उनका ये जो लेक्चर है लेक्चर नंबर फर्स्ट है, ठीक है। तो देखिए चलते हम रघुवीर सहाय जी के जीवन परिचय के बारे में कि रघुवीर सहाय जी कौन है, क्या उनकी कृतियां हैं, क्या उनके विचार है, साहित्यिक परिचय उनका क्या है, यह सारी चीज़ें अभी हम पढ़ते हैं। तो ये देखिए, ये है रघुवीर सहाय। रघुवीर सहाय जी के सब बारे में सबसे पहले हम पढ़ेंगे जन्म के बारे में। देखिए कितनी बार मैंने हर बार यही कहा है आप सभी से कि जब हम जीवन परिचय पढ़ते हैं तो जीवन परिचय के अंतर्गत सबसे पहले उनका जन्म आता है, स्थान आता है, कृतियाँ आती है, सम्मान आते हैं और फिर मृत्यु आती है। मृत्यु जन्म दोनों पहले भी आ सकते हैं, लेकिन ये सारी चीज़ें आएंगी कि जीवन परिचय के अंतर्गत उनके माता पिता, उनके जीवन से संबंधित, ठीक है, किसी भी लेखक या कवि या किसी भी व्यक्ति के जीवन के परिचय, जीवन परिचय के बारे में अगर हम पढ़ते हैं तो उसका मतलब यह है कि उनका जीवन कब हुआ था, कहाँ हुआ था, उनके माता-पिता का नाम कौन क्या है, और या फिर उन्हें उनके उन्होंने अपने जीवन में जो भी कार्य किए हैं, बहुत अच्छे कार्य किए हैं, या फिर उन्हें जो सम्मान प्राप्त हुआ है वो, और उनकी मृत्यु, ये सारी चीज़ें उनके जीवन परिचय के अंतर्गत आती है। तो हम भी यहाँ पर रघुवीर सहाय जी के बारे में जो पढ़ेंगे वो उनसे संबंधित ही होगा, उनके जीवन से संबंधित होगा, किस प्रकार उनका जीवन चला है, उनकी शिक्षा दीक्षा कहाँ पर हुई है, शैक्षणिक गतिविधियां किस प्रकार हुई है, किस प्रकार वो हिंदी में आए हैं और हिंदी में एक साहित्यकार बन गए हैं, तो किस प्रकार से उनका जीवन चला था, ठीक है। तो चलिए हमारी यात्रा हम शुरू करते हैं बहुत मज़ेदार ढंग से, बहुत अच्छे ढंग से, ठीक है। तो सबसे पहले हम पढ़ने जा रहे हैं जन्म। देखिए दिनांक का यहाँ पर कुछ असमंजस में है, इसलिए यहाँ पर सन दिया गया है लेखक का कि जो रघुवीर सहाय जी है उनका जो जन्म है उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था, लखनऊ उत्तर प्रदेश में हुआ था, ठीक है। कहाँ हुआ था? लखनऊ के उत्तर प्रदेश में उनका जन्म हुआ था सन उन्नीस सौ उनतीस को। प्रमुख रचनाएं अगर कहे तो अज्ञेय द्वारा संपादित दूसरा सप्तक, ठीक है। अज्ञेय कौन? अज्ञेय जी कौन हुए भाई? सच्चिदानंद, हीरानंद, वात्स्यानंद अज्ञेय जी, जो प्रयोगवाद के प्रवर्तक माने जाते हैं, जो एक महान कवि माने जाते हैं, उनके बारे में बताया है कि उन उनके जो तार सप्तक थे, जो तार सप्तक दूसरा तार सप्तक था उन्नीस सौ में उसके द्वारा उनकी रचनाएं यहाँ पर संकलित की गई। आरंभिक कविताएं, महत्वपूर्ण काव्य संकलन, सीढ़ियों पर धूप में, आत्महत्या के विरुद्ध, हंसो हंसो जल्दी हंसो। पत्रकारिता के अंदर यदि अंतर्गत हम देखें तो पत्रकारिता के अंतर्गत आएगा ऑल इंडिया रेडियो के हिंदी समाचार विभाग से संबंध रहे हैं, ठीक है। ये जो रघुवीर सहाय जी है, देखिए इनके बारे में क्या है कि इनकी प्रमुख रचनाएं है कि अज्ञेय द्वारा संपादित दूसरा सप्तक उन्नीस सौ इक्यावन में जो प्रकाशित हुआ था, उसके बाद में आरंभिक कविताएं जो थी वो सारी रघुवीर सहाय जी के द्वारा लिखी गई है। महत्वपूर्ण काव्य संकलन किया था उन्होंने सीढ़ियों पर धूप में, ठीक है, ये इनका महत्वपूर्ण काव्य संकलन था। और आत्महत्या के विरुद्ध हंसो हंसो जल्दी हंसो, ये सब इनके काव्य संकलन है, ठीक है। उसके बाद में पत्रकारिता आई है तो ऑल इंडिया रेडियो के हिंदी समाचार विभाग से संबंध रहे थे, ठीक है। किससे? ऑल इंडिया रेडियो के हिंदी समाचार विभाग से। ऑल इंडिया रेडियो में कई भाषाओं का समाचार होता था, उन भाषाओं में भी हिंदी समाचार विभाग से संबंध रहे। फिर हैदराबाद से निकलने वाली पत्रिका कल्पना और उसके बाद दैनिक नव भारत, भारत टाइम्स तथा दिनमान से संबंध रहे। क्या हुआ भाई कि सबसे पहले तो वे ऑल इंडिया रेडियो से संबंध रहे हिंदी विभाग के अंतर्गत, ठीक है। उसके बाद में फिर वे हैदराबाद से निकलने वाली एक कल्पना नाम की पत्रिका से संबंधित रहे और उसके बाद में वे दैनिक नव भारत टाइम्स तथा दिनमान से भी संबंध रहे थे, उनसे भी उनका संबंध बना हुआ था। मतलब इन्होंने बहुत सारी पत्रिकाओं में भी कार्य किया था हिंदी विषय को लेकर। सम्मान की बात करें तो यहाँ आते हैं हम, उनके सम्मान देखिए कौन सा मिला उनको, साहित्य अकादमी पुरस्कार सम्मान मिला उन्हें, ठीक है, जो बहुत बड़ा सम्मान गिना जाता है। भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार और साहित्य अकादमी पुरस्कार ये बहुत बड़े सम्मान माने जाते हैं, तो साहित्य अकादमी पुरस्कार से उन्हें सम्मानित किया गया। उसके बाद में उनकी निधन की बात की जाए तो 1990 में दिल्ली के अंतर्गत उनका निधन हुआ था, ठीक है। उन्नीस सौ उनतीस में उनका जन्म हुआ था लखनऊ उत्तर प्रदेश में, और दिल्ली में 1990 के अंदर 90 में उनकी मृत्यु हो गई थी। तो ये था उनका जीवन परिचय, जिसके अंतर्गत जन्म से लेकर मृत्यु तक का विवरण दिया गया है और बताया गया है कि कौन-कौन सी रचनाएं उन्होंने यहाँ पर प्रकाशित कराई थी, ठीक है। आगे देखते हैं हम रघुवीर सहाय जी के बारे में पढ़ते हैं कि रघुवीर सहाय समकालीन हिंदी कविता के, समकालीन हिंदी कविता यानी कि उनके समकालीन जो भी कवि थे उनके द्वारा जो लिखी गई कविताएं थी उनके उसके बारे में बताया है कि रघुवीर सहाय समकालीन हिंदी कविता के संवेदनशील नागर चेहरा है, ठीक है। बहुत ही संवेदनशील, संवेदनशील से मतलब आप मानेंगे कि एक बहुत ही भावुक व्यक्ति थे वे, वे संवेदना को प्रकट करते थे।
आपके अंतर्गत, आपके पाठ्यक्रम के अंतर्गत रघुवीर सहाय जी की जो रचना है कैमरे में बंद अपाहिज, उसमें संवेदना भर भर के भरी पड़ी है, ठीक है, कूट कूट कर भरी हुई है। जब आप ये रचना पढ़ेंगे तब आपको लगेगा कि लेखक ने समाज के किस संकीर्ण मान-, मानसिकता की तरफ चोट की है, कि रघुवीर सहाय जी क्या अपने इस काव्य या अपनी कविता के माध्यम से समाज के किस सच्चाई को बताना चाहते हैं, वो यहाँ पर प्र-, स्पष्ट रूप से प्रकट हुआ है उनकी रचना के माध्यम से, जिसका नाम है कैमरे में बंद अपाहिज, ठीक है। उसके बाद देखिए, बहुत ही संवेदनशील नागर चेहरा है। सड़क, चौराहा, दफ्तर, अखबार, संसद, बस, रेल और बाजार की बेलोस भाषा में उन्होंने कविता लिखी है, ठीक है। अब ये जो भाषा कौन सी है भाई, या तो आप सड़क पर उस भाषा को सुन सकते हैं, किसी चौराहे पे सुन सकते हैं, संसद पे सुन सकते हैं, बस में सुन सकते हैं, रेल में सुन सकते हैं, मतलब कि या फिर अखबारों में भरे भरे शब्दों से भरा हुआ है, मतलब बड़े बड़े शब्दों से भरा हुआ है। आ, ऐसी भाषा का उपयोग उन्होंने अपने कविताओं में किया है जिसमें संवेदना को प्रकट किया है। इस तरह की भाषा का प्रयोग करने के बावजूद उन्होंने संवेदनशील कवि के रूप में अपने आप को प्रस्तुत किया है, ठीक है। तो आप देखिए ये सारी जो जगह बताई है वह सारी की सारी जगह बहुत ही आम बोलचाल की भाषा होती है और उन्होंने उसी आम बोलचाल की भाषा का प्रयोग अपने काव्य में किया है। आगे चलते हैं कि घर मोहल्ले के चरित्र पर कविता लिखकर इन्हें हमारी चेतना का स्थायी नागरिक बनाया है। घर मोहल्ले, अब घर मोहल्ला कैसे कहेंगे कि रघुवीर सहाय जी ने जीवन के छोटे से छोटे पहलू के रूप में भी कविता प्रस्तुत की है। जीवन के हर क्षेत्र में, समाज के हर पहलू को लेकर उन्होंने कविता प्रस्तुत की है और समाज की उस सच्चाई को उजागर किया है। तो हम कहेंगे कि घर मोहल्ले को भी उन्होंने अपने काव्य का विषय बनाया है और उस घर मोहल्ले का भी चरित्र चित्रण किया है काव्य के अंतर्गत। उस चरित्र चित्रण के माध्यम से हमें पता चलता है कि हम जिस वातावरण में रह रहे हैं वो वातावरण किस प्रकार का है, ठीक है। हत्या, लूटपाट और आगजनी, राजनीतिक भ्रष्टाचार और छल छद्म इनकी कविता में उतरकर खोजी पत्रकारिता की सनसनीखेज रपटे नहीं रह जाते, आत्मन आत्मान्वेषण का माध्यम बन जाते हैं। आत्मान्वेषण का मतलब होता है स्वयं की खोज, स्वयं की खोज, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर जो कवि है वो क्या कहना चाह रहे हैं, यहाँ पर कवि की, कवि के परिचय के बारे में और क्या बताया है कि जो हत्या, लूटपाट और आगजनी या राजनीति, राजनीतिक भ्रष्टाचार या जो छल कपट चलता है, उस छल कपट को भी उन्होंने अपने काव्य का विषय बनाया है। उन, उन सभी चीजों को लेकर उन्होंने कविताएं लिखी है, ठीक है। पत्रकार या फिर देखें तो खोज, खोजी पत्रकारिता की सनसनीखेज रपटे। खोजी पत्रकारिता क्या होती है कि जो जासूसी टाइप जो पत्रकारिता करता है, एक जासूस जर्नलिस्ट होता है, वह उस पत्रकारिता में सनसनीखेज, बहुत ही धमाकेदार जो रिपोर्ट लिखी जाती है, रपटें लिखी जाती है, वो रपटे नहीं रह जाते। आत्मान्वेषण अन्वेषण का आत्मान्वेषण का माध्यम बन जाते हैं। यानी कि केवल वे एक रपट लिखने जैसे नहीं हो जाते हैं, वो एक रपट पर चढ़ने वाले नहीं होते हैं, वे परिपाटी को फॉलो करने वाले नहीं होते हैं, वे स्वयं की खोज करने वाले कवि गिने जाते हैं। इसलिए रघुवीर सहाय जी का काव्य में प्रमुख स्थान है, बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान है। यह ठीक है कि पेशे से वे पत्रकार थे, बिल्कुल, जब उनका जो प्रोफेशनल था, उनका जो प्रोफेशन था, जो रोजगार था, वो क्या था, उनका पत्रकारिता थी। लेकिन वे सिर्फ पत्रकार ही नहीं, सिद्ध सिद्ध कथाकार और कवि भी थे। केवल एक पत्रकार नहीं थे वे, वे कथाकार यानी कि कहानीकार और कवि भी थे। और उन कहानीकार और कवि जैसी विशेषताओं के कारण उन्होंने समाज की संवेदनशील विषयों को चुनकर अपने काव्य का विषय बनाया था। कविता को उन्होंने एक कहानीपन और एक नाटकीय वैभव दिया है, ठीक है। और कविताएं लिखी है तो केवल प्रकृति का चित्रण नहीं किया उन्होंने, समाज का चित्रण नहीं किया है उन्होंने, समाज की सच्चाइयों को, समाज की उन गंदगियों को अपने काव्य का विषय बनाया है। और उन विषयों को जब वे कविता, उन विषयों पर जब कविता लिखते हैं तो वे कविता एक कहानी की तरह चलती है। किसी पदबंध या लय या तुक, इन सब चीज़ों का कोई ध्यान नहीं रखा जाता है उसमें, वह तो एक कहानी का रूप ले लेती है। जब कविता धीरे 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 अग्रसर होती है, आगे की तरफ चलती है, तो हमें कहानी की तरफ पूरा विवरण बता देती है कि यहाँ पर कवि क्या स्पष्ट करना चाहते थे। आगे चलते हैं। जातीय या व्यक्तिक स्मृतियां उनके यहाँ नहीं के बराबर है। जातीय या व्यक्तिक यानी कि किसी व्यक्तिगत तौर पर या किसी जाति को लेकर विशेष रूप से उन्होंने अपनी लेख का विषय नहीं बनाया है, उनके विचार यहाँ पर किसी प्रकार से प्रस्तुत नहीं हुए हैं, ठीक है। इसलिए उनके दोनों पांव वर्तमान में ही है। वे देखिए भूत और भविष्य जो चला गया है या आने वाला है उस चीज को लेकर नहीं सोचते हैं, वे तो वर्तमान की बात सोचते हैं कि आज जो हमारा जीवन चल रहा है वो किस प्रकार का होना चाहिए और किस प्रकार से चल रहा है। तो उन्हीं चीज़ों को लेकर, उन्हीं संवेदनाओं को लेकर उन्होंने काव्य रचना की है, ठीक है। आगे चलते हैं। बावजूद इसकी मार्मिक उजास और व्यंग बुझी खुरदरी मुस्कानों से उनकी कविता पटी पड़ी है। छंदानुशासन के लिहाज में भी वे अनुपम है, पर ज़्यादातर बातचीत की सहज शैली में ही उन्होंने लिखा और बखूबी लिखा है। अब यहाँ पर छंदानुशासन से मतलब है कि छंद का, काव्य शास्त्र का कहाँ तक प्रयोग किया है कवि ने, तो किया है, बहुत हद तक किया है। लेकिन जब नई कविताओं का दौर आया था, प्रयोगवादी कविताओं का दौर आया था, तो उस प्रयोगवादी कविता के दौर में उन्होंने सहज शैली, शैली, ये सहज शैली का मतलब होता है कि इस प्रकार की भाषा का प्रयोग करना कि स्वतः ही कहानीकार, कथाकार या कवि अपनी बात को कैसे समझाना चाह रहा है पाठक को, वह पाठक स्वतः ही उन पंक्तियों को पढ़कर स्वतः ही उनके भावों को सहज समागम कर ले। इस प्रकार से वे अपनी शैली, अपने काव्य में उन शैली का प्रयोग करते थे, सहज सरल शैली का प्रयोग उन्होंने किया है। बतौर पत्रकार और कवि घटनाओं में निहित विडंबना और त्रासदी को भी उन्होंने देखा है। रघुवीर सहाय की कविताओं की दूसरी विशेषता है छोटे या लघु की महत्ता का स्वीकार करना। देखिए, अब यहाँ पर जो बात आती है वो यह है कि रघुवीर सहाय जी ने बड़ी-बड़ी कथनों में अपनी बात नहीं कही है, बड़े-बड़े पंक्तियों में उन्होंने अपने काव्य को नहीं लिखा है, बहुत छोटे-छोटे बिल्कुल क्रम से आने वाले लघु-लघु शब्दों का प्रयोग किया है, लघु वाक्यों का प्रयोग किया है, लघु कथनों का प्रयोग किया है और ऐसे कथनों के माध्यम से जो कविता है वो कहानी का रूप ले लेती है और मतलब थोड़े में, जैसे बोलते हैं कि गागर में सागर बनने वाली बात है, तो वही यहाँ पर रघुवीर सहाय जी की कविताओं में हमें विशेष रूप से देखने को मिलता है। और जब हम पढ़ेंगे कैमरे में बंद अपाहिज नामक जो कविता, उसमें हमें पता चलेगा कि कुछ शब्दों के माध्यम से उन्होंने बहुत कुछ कहने का प्रयास किया। ठीक है, आगे चलते हैं। वे महज बड़े कहे जाने वाले विषयों या समस्याओं पर ही दृष्टि नहीं डालते। वे यानी कि जो रघुवीर सहाय जी है, वे केवल बड़े कहने वाले यानी कि बहुत बड़े-बड़े विषयों को नहीं लिया उन्होंने, समाज के बहुत ऐसी बड़ी-बड़ी समस्याओं को अपने काव्य का विषय नहीं बनाया है। उन्होंने तो समाज की उन छोटी-छोटी चीज़ों को, उन छोटे-छोटे प्रकरण को अपने काव्य का विषय बनाया है जिनकी तरफ समाज का ध्यान जाता ही नहीं है, जिन संवेदनाओं की तरफ समाज देखता ही नहीं है, उन संवेदनाओं को छूता ही नहीं है, वो अपने मन में उन चीज़ों के बारे में कभी भाव लाता ही नहीं है, उन चीज़ों को रघुवीर सहाय जी ने अपने काव्य का विषय बनाया। बल्कि जिनको समाज में हाशिए पर रखा जाता है उनके अनुभवों को भी अपनी रचनाओं का विषय बनाते हैं। रघुवीर जी ने भारतीय समाज में ताकतवरों की बढ़ती हैसियत और सत्ता के खिलाफ भी साहित्य और पत्रकारिता के पाठकों का ध्यान खींचा है। रामदास नाम की उनकी कविता आधुनिक हिंदी कविता की एक महत्वपूर्ण रचना मानी जाती है। ठीक है, कौन सी? रामदास नाम की। यहाँ पर कवि कह रहे हैं कि रघुवीर जी ने भारतीय समाज में जो ताकतवर लोग थे उनकी बढ़ती हैसियत और सत्ता के खिलाफ साहित्य में लिखा है। ठीक है, और पत्रकारिता के, साहित्य और पत्रकारिता के माध्यम से लोगों तक पहुंचाया है कि किस प्रकार जो पूंजीपति लोग थे, जो हैसियत से बड़े थे या ताकतवर लोग थे, वे किस प्रकार से उन निर्बल लोगों को दबाने का प्रयास करते हैं। ठीक है, रामदास नाम की जो उनकी कविता है, उस कविता के माध्यम से हिंदी कविता में एक बहुत भी, रामदास नाम की जो उनकी कविता है वह कविता हिंदी साहित्य जगत में एक महत्वपूर्ण स्थान रखती है। तो पढ़ेंगे हम रामदास नाम की जो कविता है किस प्रकार की है। ठीक है, आगे चलते हैं।
अत्यंत साधारण और अनायास से प्रतीत होने वाली शैली में समाज की दारुण विडंबनाओं को पकड़ने की जो कला रघुवीर सहाय जी की कविताओं में मिलती है, उसका प्रतिनिधि उदाहरण है यहाँ प्रस्तुत कविता कैमरे में बंद अपाहिज, जो लोग भूल गए हैं, संग्रह से ली गई है। देखिए यहाँ पर आता है कि अत्यंत साधारण और अनायास, अचानक से बहुत ही साधारण और मतलब वही स्वतः ही हमें आसानी से दिखने वाली, अनायास ही प्रतीत होने वाली, यानी कि हम कहीं भी उस स्थिति को आसानी से देख सकते हैं, अनायास ही प्रतीत होने वाली शैली में समाज की मतलब कि उस दारुण विडंबना, दारुण यानी कि इतनी संवेदनशील बात को यहाँ पर कवि ने प्रकट किया है। दारुण विडंबनाओं को पकड़ने की जो कला रघुवीर सहाय जी की जो कविता है, जो दारुण विडंबना को प्रस्तुत करती है, उन दारुण विडंबनाओं की प्रस्तुतिकरण में जो उनकी लीडरशिप करती है, यानी कि जो प्रतिनिधि करती है, उन कविताओं में जो प्रमुख कविता है वो है कैमरे में बंद अपाहिज, जो हमारे पाठ्यक्रम में सम्मिलित की गई है। और जो कैमरे में बंद अपाहिज है, जो लोग भूल गए हैं नामक एक काव्य संग्रह है, उस संग्रह से ली गई है। आप सभी को याद रखना है कि कैमरे में बंद अपाहिज नामक कविता किन्होंने लिखी है, रघुवीर सहाय जी ने, और वो किस काव्य संग्रह से ली गई है, तो काव्य संग्रह का नाम है जो लोग भूल गए हैं, ठीक है, इस काव्य संग्रह से ली गई है। शारीरिक चुनौती को झेलते व्यक्ति से टेलीविजन कैमरे के सामने किस तरह के सवाल पूछे जाएंगे और कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए उससे कैसी भंगिमा की अपेक्षा की जाएगी, इसका लगभग सपाट तरीके से बयान करते हुए कवि ने एक तरह से पीड़ा के साथ दृश्य संचार माध्यम के संबंध को रेखांकित किया है। यहाँ पर देखिए, यहाँ कवि ये बताना, यहाँ पर हमने जो अभी तक जीवन परिचय पढ़ा है रघुवीर सहाय जी का, उसके बाद ये जो आया है ये हमारा है पाठ परिचय, यानी कि हमारी कविता का परिचय कि आप हमारी जो ये कविता है कैमरे में बंद अपाहिज, जो रघुवीर सहाय जी के द्वारा लिखी गई है और जो लोग भूल गए काव्य संग्रह से ली गई है, उस कविता के अंतर्गत किस प्रकार के भाव प्रकट किए हैं रघुवीर सहाय जी ने। तो यहाँ बताया है कि शारीरिक रूप से कोई व्यक्ति अपाहिज है और अपाहिज होने के बाद में उसके जो उसके साथ जो भी समाज में होता है वह तो वो झेलता ही है, ठीक है। अब एक बार क्या हुआ कि भाई आ, कुछ लोग आए, टेलीविज़न के कुछ लोग आए और वो लोग उस अपाहिज व्यक्ति का इंटरव्यू लेना चाहते हैं, यानी कि साक्षात्कार करना चाहते हैं उसके साथ में। अब वो साक्षात्कार के दौरान यानी कि इंटरव्यू के दौरान उससे किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं और उन प्रश्नों का कहाँ और किस प्रकार का भाव प्रकट होता है, उन प्रश्नों का उस व्यक्ति पर जो अपाहिज है उस व्यक्ति के मन मस्तिष्क में क्या विचार उत्पन्न होते हैं, कितना दुख होता है उसे, किस प्रकार के भाव वो कि, किस प्रकार की भावना को महसूस करता है, ये सारी चीज़ें इसमें दृष्टिगोचर होती है, यानी कि हमें दिखाई देती है। तो यहाँ पर कैमरे में बंद अपाहिज नामक जो कविता है उसके माध्यम से बताया है कि जो अपाहिज व्यक्ति है वह शारीरिक रूप से उन्हें तो आ, दक्ष नहीं है, शारीरिक रूप से उनमें कमी है और उस कमी को यहाँ पर पूरे समाज के, पूरे संसार के सामने आप बोल बोल कर उजागर कर रहे हैं, उससे कहलवाना चाह रहे हैं कि आपको कैसा लगता है, किस प्रकार का लगता है, कैसे हुए, कार्य कैसे करते हैं। तो उनकी इस दुख, उस दुख भरी विडंबना को यहाँ क्यों प्रकट किया जा रहा है। रघुवीर सहाय जी की जो भी ऐसी इस प्रकार की संवेदनशील कविता है, उन कविताओं का प्रतिनिधि करती है कैमरे में बंद अपाहिज कविता, ठीक है। तो यहाँ पर उनसे अपेक्षा की जाती है कि वे अपनी भंगिमा को यानी कि अपने मन के भावों को प्रकट करें। इसका लगभग सपाट तरीके से बयान करते हुए कवि ने एक तरह से पीड़ा के साथ दृश्य संचार के, के माध्यम से संबंध को रेखांकित किया है, यानी कि उसे कितनी पीड़ा होती है उस पीड़ा को यहाँ पर प्रकट किया है। कवि की पीड़ा को बहुत बड़े दर्शक वर्ग तक पहुंचाने वाले व्यक्ति को उस पीड़ा के प्रति स्वयं संवेदनशील होने और दूसरों को संवेदनशील बनाने का दावेदार होना चाहिए। यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि किसी की पीड़ा को बहुत बड़ा बनाना, अब वह अपाहिज है कोई व्यक्ति और अपाहिजता के कारण वह अपनी पीड़ा को सहन कर रहा है, लेकिन वह उस चीज़ को भूल चुका है और वो आगे बढ़ना चाहता है। लेकिन इस प्रकार के व्यक्तित्व वाले, इस प्रकार की मानसिकता वाले व्यक्ति उन्हें ये भूलने नहीं देते हैं कि आप भी समाज के हिस्से हो, आपको भी समाज में अधिकार प्राप्त है, आपके भी कार्य है, आप भी बहुत कुछ कर सकते हो। इस तरह के विचार उनके अंदर नहीं पनपने देते हैं। लेकिन विडंबना यह है कि आप जब पीड़ा को पर्दे पर उभारने का प्रयास करते हैं तब कारोबारी दबाव के तहत आपका रवैया संवेदनशील हो जाता है। यानी कि अब बात यह है कि एक अपाहिज के साथ में एक साधारण व्यक्ति का व्यवहार किस प्रकार का होना चाहिए, किस प्रकार का वार्तालाप होना चाहिए। लेकिन यहाँ पर जब कारोबार की बात आती है कि किस चैनल को किस इंटरव्यू के माध्यम से ज़्यादा पब्लिसिटी मिली, यानी कि ज़्यादा प्रसिद्ध हो गया है, तो उस प्रसिद्धि को पाने के लिए वो एक कारोबार हो गया। उस प्रसिद्धि को पाने के लिए वो किस तरह, किस हद तक जा सकते हैं, यहाँ पर कवि ने यह प्रकट किया है, ठीक है। रघुवीर सहाय जी की यह कविता टेलीविजन स्टूडियो के भीतर की दुनिया को उभारती जरूर है, लेकिन यह आवश्यक नहीं है कि इसे सिर्फ टेलीविजन माध्यम से जोड़कर देखा जाए। अपनी व्यंजना में यह कविता हर ऐसे व्यक्ति की ओर इशारा करती है जो दुख दर्द, यातना वेदना को बेचना चाहता है। यहाँ पर देखिए अब रघुवीर सहाय जी क्या कहना चाहते हैं। वे ये कहना चाहते हैं कि टेलीविजन स्टूडियो एक बंद होता है, बंद कमरा होता है, उस बंद कमरे में कही गई बात है।
कि जो अपाहिज व्यक्ति है वह यह सोच रहा है कि मुझे सिर्फ यहाँ पर प्रश्न उत्तर किया जा रहा है, मैं मुझसे प्रश्न किए जा रहे हैं और मैं प्रश्न का उत्तर दे रहा हूँ। लेकिन होता यह है कि वह उसके संवेदना को, उसके भावनाओं को वे दुनिया तक पहुंचाकर उनको बेचना चाहते हैं, सबको बताना चाहते हैं, लेकिन इसलिए नहीं कि उसके दुख का निवारण किया जाए, बल्कि इसलिए कि वे अपने जो अपना जो व्यापार है, उनका जो कारोबार है, उनका जो कार्य है, उसको प्रसिद्ध करना चाह रहे हैं। उनका यह लक्ष्य होता है। इस कविता को शारीरिक चुनौती झेलते लोगों के प्रति संवेदन नजरिया अपनाने के लिए प्रेरित करते पाठ के रूप में भी देखा जा सकता है। इसके लिए कवि ने धूर्त संवेदनहीनता को रेखांकित करने का तरीका अपनाया है। वह दिखलाता है कि किस तरह करुणा जगाने के मकसद से शुरू हुआ कार्यक्रम क्रूर बन जाता है। अब करुणा जगाना यानी कि करुण रस उत्पन्न करना। उस जो व्यक्ति अपाहिज है उसके अंदर अभी अपनी अपाहिजता को लेकर किसी प्रकार का दुख नहीं है, वह साधारण व्यक्ति की तरह बैठा हुआ है। लेकिन जब उससे प्रश्नोत्तर किया जाता है, प्रश्न पूछे जाते हैं, सवाल जवाब किया जाता है, उस वक्त इस हद तक जो पूछने वाला व्यक्ति है, जो भी पत्रकारिता कर रहा है, जो इंटरव्यू ले रहा है, वो इस हद तक चला जाता है कि एक करुणा भरे वातावरण को वो क्रूर बना देता है। ऐसा लगता है जैसे प्रश्न पूछने वाला उस पर हावी हो रहा है और जबरदस्ती उससे प्रश्नों के उत्तर मांगे जा रहे हैं। तो ऐसा यहाँ पर कवि यहाँ पर ये प्रकट करना चाहते हैं कि हम समाज की उस मानसिकता को क्यों दूर न करें जिससे जो निर्बल व्यक्ति है उन्हें इस तरह के इस तरह के वातावरण को फेस न करना पड़े। ठीक है, तो ये था आज हमारा रघुवीर सहाय जी जो Rajasthan Board के पाठ्यक्रम में सम्मिलित है, उनके द्वारा लिखा गया कैमरे में बंद अपाहिज नाम का जो हमारा काव्य है, उस जो कविता है, उस कविता के जो कवि है रघुवीर सहाय जी, उनकी कवि, उनका जीवन परिचय और जो कविता है उसका परिचय। तो जीवन परिचय और कवि कविता परिचय हमने पढ़ लिया है और आगे की जो कविता है वो नेक्स्ट लेक्चर में लेकर फिर से हाजिर होते हैं। तब तक के लिए थैंक यू.